हेलो डियर स्टुडेंट आपने देखा हुग एक राउंडिंग आफ हमने स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका आप एक स्टार्ट ले लिजे और देख लिजे क्या डेफिनेशन में आपके एक बार समझा देता हूँ राउंडिंग आफ की जरुवत क्यों पड़ती है क्योंकि हमें मिनिममम सिग्निफिकेंट फिगर आप्टर डेशिमल एडिशन में और पूरे मल्टिप्लिकेशन और डिवाइडिशन में हमें मिनिममम सिग्निफिकेंट फिगर टोटल रखने होता है तो इस बज़े से हमें rounding off की आवशकता पड़ते हैं तो इसके rules क्या है इसका rule दो ही हमें जनरली बताए दे रहा हूं आपको यदि आपका cutoff digit के पहले का digit 5 से जाधा है तो cutoff digit में एक increase हो जाएगा बिल्कुल simple में है और cutoff digit से पहले का digit 5 से कम है तो cutoff digit as it is बना रहेगा और यदि जो 5 को ही eliminate करना है आपको cutoff digit के just about 5 है और उसके पहले even है तो वो unaltered बना रहेगा उसमें कोई change नहीं आएगा और यदि उसके पहले odd number है तो उसमें क्या होगा 1 increase कर जाएगा चलिए देख लिजे इसको बहुत सरल है rule number 1 if the number of lying to the right of the cutoff digit is less than 5 then cutoff digit is retained as such however if it is more than 5 then cutoff digit is increased by 1 जैसा मैंने आपके explain किया था कि अगर यहाँ पर यह 8 cutoff digit है यहाँ तक हमको करना है and decimal के 2 points तक हमें करना है तो इन सबको हम देखते हैं यह हमें terminate करनी है 2 is less than 5 आराम से बतलब simply यहीं ड्रॉप हो जाएगा 3 less than 5 यह भी simply dropped out हो जाएगा बगर किसी जो है change लाए हुए तो यह कैसा हो जाएगा 7.1 sorry 71.58 अब अगल अगला देखने लिए हम लोग कि अब हमारा जो cut off digit है उसके just बाद में जो आ रहा है वो digit more than 5 है जब यह more than 5 है तो यह का करेगा जो आगे की cut off digit है इसमें 1 increase कर देगा तो उसने क्या किया simply is का 1 increase कर दिया आप देखिए जो main चीज है यहां से कभी कभी question बन जाता है कि अगर जिस cut off digit के just पहले यदी 5 है तो दो भागों में एक rule बढ़ जाता है cut off digit के just पहले यदी 5 है और उसके पहले odd number है तो क्या होगा 1 से increase कर जाएगा और 5 के just पहले यदी even number है तो वो unaltered रहेगा चलिए देख लीजे 71.635 यह क्या है हमको इसको हटाना है इसका rounding off करना है तो क्या करेंगे यह 5 के equal है इसके आगे देखिए यह 3 कैसा है 3 odd number है odd number है तो 1 से increase कर जाएगा कौन increase कर जाएगा 3 कर जाएगा क्योंकि यह हमारे cut off digit है यहाँ तक हमको answer रखना है 71.64 क्योंकि past था यहाँ पर और यहाँ पर यह odd number था odd number था तो एक बढ़ जाएगा चलिए दूसरा देखते है 71.625 अब यहाँ पर 5 है इसको हमें eliminate करना है eliminate करना है तो इसके आगे देखेंगे आगे देखोगे तो यह even है और even number कोई है तो वो additive रहेगा so answer will be what 71.62 rounding off की बहुत जरुरुत परने वाली है आपको किसमें algebraic operation of significant figures आनि कि जब आप जोड़ेंगे किस दो quantities को जोड़ेंगे घटाएंगे उनका जो magnitude आएगा उसमें कितने significant figures होंगे और वो हमें significant figure के rule के अनुसार रखना पड़ेगा और जब उनको हमें कम जादा करना पड़ेगा तो उसमें कौन रोल प्ले करेगा यही कौन rounding off rounding off कोई जरा से summary ले लिजिए यदी जो है क्या है पास से ज़्यादा है तुरंट एक बढ़ाई है यदी पास से कम है ऐसे ही छोड़ दी यदी पास के बराबर है तो आगे की संख्या को देख लीजिए वो even है तो उसमें के अगर यह कुछ भी मत जोड़िये घटाईए और अगर odd है तो उसको एक बढ़ा दीजिए ये चलिए आगे देखते हैं जल्दी से हम लोग algebraic operation of significant figures Hello dear student जो पिछला assignment मैंने आपको दिया था उसके answers मैंने board पलिक रखे है और कुछ डी डी दो बार लिखा हुआ है जी फिर जो है उसके B से F गायफ है तो इस तरीके का मैं इस वज़े से करता हूँ कि आपका जो brain है वो storm करे कि देखे वह ये क्या गलत आ रहा है क्या सही आ रहा है तो एक बार आप board पर देख लीजिए कि जो भी answers आप मिला लीजिए अगर इसमें आपको doubt लगता है कि ये वाला answer कैसे है ये answer सही है या गलत है तो इस तरीके कि अगर doubts आपको आवें तो तूरंद जो है आप मेरे comment box में जाएए मैं आपको personally reply करूँगा काटना नहीं चलिए आपने देख लिया होगा अब मैं जो दो मैंने आपको questions दिये थे अलग से questions दिये थे जिसमें एक farmer था और उसने अपने खेट की लंबाई एक length जो है उसने जो है meter से मापी होई थे और जो general meter था उससे उसने को measurement किया था और उसकी जो माप आ रही थी वो 3000 आ रही थी 3000 meter आ रही थी तो इसमें देखना है मेरा significant figure कितना आता है तो देख लिजिए बच्छे एक बार आप बिल्कुल अच्छे से समझ लिजिए अगर कोई measurement instrument की सहता से करके आपको दिया गया exact यह measurement है तो उसमें जितनी भी digit हैं वो एकदम clear होंगी वो सारी digits क्या होंगी आपका significant figure होंगी तो यह एक measurement है जो farmer ने किया है खुद किया है और meter सी किया है तो इसका जो significant figure आएगा वो सारे zeros मिलाके भी इसमें हो जाएगा तो एक, दो, ती, चर तो यह हो गया इसमें significant 4 ठीक है ना अब चला अब चलिए आगे जो एक question मैंने दिया थे कि एक student ने एक length इस skill की साहिता से मापी है तो उसने जो length माप रखी थी वो क्या था 11.3567 cm अब हमें इसमें बताना था how many significant figure in this measurement अब इसमें मेरा answer है मेरा answer है इसमें मैंने answer आपको निकाल के दिखाया है कि मेरा answer इसमें 4 है जब कि आप देख रहे होगे कोई भी non zero नहीं है इसमें 1 है 2 है 3 है 4 है और यह 5 6 इसमें 6 होना चाहिए था दूसरा मैंने अभी आपको कहा कि अगर measured value है तो सारे numbers क्या होंगे significant figure होंगे बट यहां पर मैंने आपको एक चीज़ सबसे पहले पढ़ाई थी least count उसका क्या मतलब था और definition का क्या मतलब होता है कैसे उसका implementation करते है उसका इस question है बहुत अच्छा यूट है मैंने आपको बताया था है की significant figures क्या होते है जो accurately digits को मापा जा सकता है plus one doubtful अब आप इस scale को देखे इस scale का list count है millimeter एनि कि आप इससे अगर millimeter तक का आप क्या कर सकते है एकदम exact map सकते है और millimeter के बाद जो digit आएगा वो क्या हैगा doubtful आएगा तो हम इस measurement में यह देखेंगे कि centimeters इससे बिल्कुल accurately मापे जा सकते है millimeter एकदम accurately मापे जा सकते है उसके बाद का एक doubtful तो एक doubtful कौन सा हो गया millimeter के बाद का हो गया तो वो doubtful हमने जोड लिया तो इस पे कुल मिलाके कितने आ रहे है four significant figure आ रहे है अब आप देखे 11 centimeter yes हम बिल्कुल अच्छे से माप सकते है स्केल की साहता से ये वाला ये वाला जो है क्या है point three है अगर point three को देखें तो ये क्या है three ml आ रहा है ये कि three upon ten a three ml आ रहा है ये कि millimeter sorry millimeter आ रहा है और millimeter को भी हम जो हमने आपके skill दिखाये था इससे ना आप सकते हैं sorry measure कर सकते हैं तो ये कितना हुआ आपका ये भी आपका जो है accurately माप पा जा रहा है ये भी accurately और ये भी accurately plus ये doubtful है क्योंकि हम millimeter से कम उस scale से नहीं measure कर पा रहा है तो ये doubtful होगे तो इसमें कितने significant figure आएंगे इसमें significant पा जाएंगे तीन accurate माप पा रहा है और एक अपना doubtful हो रहा है तो four significant figures आ रहा है चलिए अब दूसरा देख लिजे एक और उधरन देख लिजे जिससे आप और clear हो पा है 0.0234 newton per meter इसमें four significant figure है आल्दो इसमें क्या है ये एक measured है तो इसमें क्या है आगे की जो initial जो terminal 0 हो ज़ते हैं terminal 0 किसी भी measurement में हो उसको counting करेंगे लेकिन इस measurement में देखिए आप जो terminal 0 तो हो गया लेकिन ये tailing 0 tailing 0 हम count करेंगे terminal 0 हम count नहीं करेंगे tailing 0 हम measurement में count करेंगे तो ये हुआ हमारा जो solution इसके बारे में हमने जान लिया हैं, अब आगे हम इसके algebraic operations पढ़ेंगे किसके significant figures के चलिए जो हमने significant figures पढ़े हैं, physics में जो हमें answers देने होंगे, तो इनका ध्यान रखना होगा और इनके चार algebraic operations हैं, जो की mathematical हैं, आपको पता हैं, जोड़ना, घटाना, यानिक addition, subtraction, multiplication and divination सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग, addition के, addition में क्या होता है, इसके simple rule है, simple rule है, एक बढ़ पढ़ लेते हैं इन addition or subtraction, इन दोनों में ही, the number of the decimal places in the result, यानिक result, should be equal to the number of data term in operation which contains lesser number of decimal places, इसका अर्थ क्या हुआ, जा हम दो quantities को जोड़ेंगे, या घटाएंगे तो जब result आएगा, यानि result आएगा, तो उस results में क्या होंगे, minimum, minimum, जो significant figure है, जो भी उस operations में part कर रही हैं, जो भी जो numbers हैं, उन numbers में decimal के बाद, किस में सबसे कम significant figure हैं, वो उसमें हम रखते हैं, इसको example की साइता से हम लोग देख लेता है, 12.587-12.46, इसमें हमको करने से पहले एक बार remind कर लीजे, इसमें decimal के बाद कितने significant हैं, 4,6, और इसमें कितने हैं, 3 significant figure हैं, तो एक बार clear हो जाईए कि जैसे decimal लगा होगा, तो decimal के बाद lesser वाला आएगा, यनि कि decimal के बाद answer जो हमारे आने जा रहा है, वो कितने decimal के बाद कितने points के आपको जाना है, केबल 2 points तक जाना है, तो यहाँ पर हमने इसको निकाला, so that's come down, 0.127, और 7 का 7 और 2 हमने क्या कर दिये हैं, eliminate कर दिये हैं, क्योंकि हमें क्या चाहिए था, actually हमें 2 term तक चाहिए था तो हम केबल किसको eliminate करेंगे, 7 को eliminate करेंगे, और rounding off के बाद आपको पता है, यह कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, तो answer किसमें आएगा, decimal के 2 points तक, क्योंकि इसमें 2 जो number से उनमें सबसे कम significant figure last वाले में हैं, यहीं कि 12.46 में, अब इसमें तरह 2 minute समझ लीजे, थोड़ा सा यह करते हैं, एक्चल 4, 6 के बाद हमें 7 से जो घटाना है, वो digit 0 नहीं है, पता नहीं क्या है, यह unknown है, यह क्या है, unknown है, अगर यह कुछ भी digit 0 सकता है, 1, 2, 9, तो यह answer को uncertain करेंगा, जो answer को uncertain करेंगा, तो हम इसको eliminate कर देते हैं, ठीके ना, चलिए, अभी बात करी हमने, ज्य प्रिशिमल नहीं हो रहे हैं, और हमें operation करने, addition और subtraction के, तो यह एक simple सो धरण है, कि अगर हम इसको जूड़ें, तो जितने आ रहे हैं, आपको पता है, significant का मतलब होता है, उनकी अलब सार्थकता हो, तो यह सारे जोड़ रहे हैं, तो यह सारे इसमें आ रहे हैं, तो इसमें maximum number of significant figures आ रहे हैं, चलिए इसको देखे, इसमें देखे हैं, इसमें देखते हैं, तो इसमें भी four significant figures आ रहे हैं, इसको देखे जरा, यह दोड़ा interest create करता है, कि अगर इसमें से हम इसको subtract करते हैं, तो हमको क्या बसता है, हमको बसता है, 0900, अब significant figures का मतलब होता है, meaningful, आप 1 तो क्या करेंगे, rule लगा देंगे, rule क्या कहता है, जो आपकी terminals zeros हैं, वो क्या होती है, significant figure नहीं होती, तो इसमें significant figure कितना आएगा, 3 आएगा, खीक है ना, चलिए, अब हम जो operations है, multiplication और divide का, किसका significant figure का, इससे पहले कि मैं आपको explain करूं, आप मैं हटता हूं, और board से जल्द चलिए, चलिए, समस्ते इसको, क्या होता है, चलिए, ये कहता है, in multiplication and the division, the number of SF, SF means significant figures in product, product means good and full, or quotient, quotient means bhaagful, is same as the smallest, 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 number of, number of, ये दो बार लिख गया, number of significant figures in any factor, इसमें क्या कह रहा है, किसी भी जो, दो quantities का, या दो आप numbers का multiplication कर रहे हैं, तो जो result आएगा, result में क्या करना है, minimum, minimum significant figure रखने हैं, और वो कितने रखने हैं, जो उन दोनों में, जिसके सबसे कम हो, इसको एग्जांपल के साहता से हम लोग समझता हैं, चलिए देखे, we are going to multiply 1.3, multiplied by 32.01, it comes out 41613, 1.3, so, in which number, the smallest significant figure, you know, in this 1.3, we have total number of significant figure 2, in this quantity, we have total number of significant figure 4, तो जो results आएगा, जो multiplication आएगा, उसमें क्या होगा, तो minimum significant figure होगे, वो कितने होगे, दो होगे, अगर आप इसको देखें, तो results आ रहा है, 41.613, तो हमें इसको eliminate करना पड़ाएगा, और यह approximately, हमें कितने हमें रखना पड़ाएगा, कितने significant figure लेना है, दो लेना है, जिसमें केबल तो significant figure लेना है, total देखना है, decimal के बाद नहीं देखना है, तो इसका answer आएगा, approximately, 41, और अगर आप इसको 6 को rounding off करेंगे, यह कितना हो जाएगा, approximately 42, है न, तो यह क्या होगे, 42 होगे, क्यों होगे, इसमें आपको थोड़ा सा aware रहना है, क्या होगे रहना है, कि अभी हम लोग addition पढ़ के आए हैं, और addition में क्या हो रहा है, addition में यह कह रहा है, कि point के बाद, जिसमें minimum decimal होगा, उस पर चलेंगे, तो हमारा मन यह करता है, वो set बना रहता है, कि point के बाद ही minimum number of decimal हमें रखने हैं, नहीं, multiplication में कैसा है, total जोड़ना है, be the decimal के जोड़ना है, इसमें total जोड़िए, आप इसमें सबसे कम किसमें हैं, इसमें 1.3 में हैं, इसमें total कितने आने चाहिए, total जो, इसमें, results में, जो significant figure आना चाहिए, वो 2 आना चाहिए, लबकि हमें कितने मिल लह थे, 41.613, तो total 5 आ रहे थे, इसको reduce करना था, हमें कितने significant figure तक, दो significant figure तक तो दो significant figure जा हम लाएंगे तो यह कितना हैगा 42 ठीक है ना 42 आगया क्या मैं इसको जोड़ के दिखा रहा हूं आपको क्या अंतर है दुनों में अगर मैं यह 3 quantities आपके सामने जोड़ रहा हूं 3 numbers में आपके सामने जोड़ रहा हूं 1.3 plus 11.00 plus 256.111 जहां हम इसको जोड़ेंगे तो आंसर आ रहा है 268.411 अब यहां पर आंसर जो हमारे आएंगे वो decimal के कितने अंके तक आएंगे जिसमें decimal के बाद सबसे कम अंखों है निकी decimal के बाद हमें कितना आंसर चाहिए केवल एक डिजिट आनी चाहिए तो आंसर अप्रोक्सिमेटली आएगा 268.4 अब यहां पर आप थोड़ा सा ठ्याल लगाई है क्योंकि इसके डिजिट के आगे 0 नहीं है यह doubtful है यह भी doubtful है यह भी doubtful है और यह जो number जो है आपका यह जब यह doubtful हो गया यह doubtful number हो गया तो यह सारे जितने भी doubtful numbers है जितनी doubtful digits है वो हमें answers में से हटानी पड़ेंगी तो क्या करते हैं हम डिजिमल के बाद उतने significant figure रखते हैं addition में खासकर addition में उतने significant figure रखते हैं जो decimal के बाद सबसे कम हो जिन दो quantities में कम होंगे उसका minimum significant figure रखेंगे मुझे लगता है आपको एकदम clear हो गया होगा चलिए डिवाइट से जुड़ा एक interesting questions है एक चलिए दो questions है और इसमें आपका concept clear होगा एक book में था मुझे अच्छा लगा है आपको बताने का परियाश करता हूँ चलिए दीखे first question is this 1100 divided by 10.2 so it comes out 107.84313 as you know we have to put number of significant figure in the quotient चलिए तो किस में सबसे कम significant figure है you are seeing in the denominator we have only 3 significant figure and in numerator this is only 2 so यहाँ पर कितना significant figure है 2 है तो answer में जो answer आएगा उसमें कितने significant figure होगे आप clear हो रहे होगे कि cable 2 होईगे चलिए तो यह कितना हो गया 107 और 84313 इसका जब approximation करते हैं तो हम इसको 110 लिखेंगे क्या लिखेंगे 110 you can see while rule this 0 is not a significant figure यह significant figure नहीं है तो इसमें जो significant figure आ रहे हैं वो कितने आ रहे हैं तो और हमारा multiplication और divination का rule कह कहता है कि जो minimum significant figure है उन दोनों में से किसी एक का वही result में आएगा तो minimum significant figure किसमें है numerator में है क्योंकि यह last का जो term यह 3 हो जाएगा 109 कर देंगे तब भी क्यों होगा 3 होगा इस बज़े से हमने इसको क्या किया 110 किया इसको 0 कर लिया तो यह not significant figure होता है trailing 0 not significant figure होता है तो इसमें 2 significant figure आ रहे है अब आप यह देखे यह question देखे अब 1100 upon 10.2 meter per second and this is what this is exact value और exact value जब आएगा तो यह जो zeros हैं यह भी significant figure होंगे यह significant figure इसमें कितना हो गया भीया 4 हो गया और इसमें कितना हो गया इसमें कितना हो गया जिरा देखे इसमें तो इसमें आपका हो गया 3 कितना हो गया 3 तो अब result में कितना रखना है significant figure कितने रखोगे, कितने रखोगे, केवल 3, तो इसका approximation जब तुम करोगे, तो यह 108 और इसको समझ सकते हो आप, एक significant figure, यह दो non-zero इसको बीचों भचा हुआ, यह भी significant figure, यह भी significant figure, तो result में भी कितना आया, 3 significant figure, तो clear हुआ, तो result में जो आता है, वो क्या आता है, minimum significant figure, क्या आता है, minimum significant figure, इसमें भी देखो, इसमें minimum significant figure इसमें है, ठीक है न, तो यह आपको एकदम से clear हो गया होगा, चलिए, अब हम आगे बढ़ता है, इसमें के परीत कार अब को अबाए, तो अपको एंग, इसमें एपको जो हो भी